दुनिया में कई ऐसे लोग हैं जिनका वजन किसी ना किसी कारण से बहुत ज़ादा हो गया था और फिर उन्हें वजन कम कराने के लिए सरजरी का सहारा लेना पड़ा कई लोग आज भी अपनी लाइफ जी रहे हैं तो कई लोग इस दुनिया में नहीं रहे ऐसे ही एक शक्स थे जिनका वजन 444 किलो हो गया था उन्होंने जब सरजरी कराई तो उनका 120 किलो वजन कम भी हो गया था लेकिन उन्हें हार्ट अटेक आया और वो बच नहीं पाए उनके बढ़ते हुए वजन के कारण उनकी लाइफ काफी मुश्किलों से भरी रही बतादे वजन घटाने के लिए सरजरी का आसान रास्ता चुनना बेहत खतरनाक हो सकता है चलिए आपको बताते हैं कि वेट लॉस के लिए सरजरी कराने के क्या नुकसान है बेरियेट्रिक सरजरी वजन कम करने के लिए लोग बेरियेट्रिक सर्जरी यानि ओप्रेशन करवाते हैं काफी लंबे समय से मोटापे का सामना करने वाले जो लोग समानने तोर पर वजन कम नहीं कर पाते या मोटापे से संबंदित स्वास्त समस्याओं जैसे डाइबिटीज, हाई बलड प्रेशर, हाई केलेस्ट्रोल लेवल और स्लिप एपिनिया से पीडित लोगों को ये सर्जरी कराने की सला दी जाती है बेरियेस्ट्रिक सर्जरी तीन तरह की होती है सर्जरी के दुश प्रभाव सर्जरी से शारेरिक सनरचना में परिवर्तन लाया जाता है जिसमें पेट और पाचन तंत्र भी शामिल रहता है इस सर्जरी के बाद भूग कम लगती है जिससे वजन धीरे-धीरे कम होने लगता है इसके कई दुश प्रभाव भी हैं जिसमें संक्रमन, रक्त लप्ता, डाइरिया, पोशन में कमी, पत्थरी, हारनिया, महिलाओं के लिए गर्ववस्था में परेशानी और समय से पहले बच्चे का जन्म जैसी कई समस्या शामिल है हाला कि बेरियास्टिक सर्जरी से होने वाली दिक्कत जानलेवा भी हो सकती है 2014 में आई एक रिपोर्ट के मुताबिक बेरियास्टिक सर्जरी के बाद फेफडों में पैदा हुई दिक्कत के चलते एक व्यक्ति की जान चली गई थी बेरियास्टिक सर्जरी के बाद जीवन आसान नहीं होता कई लोगों का शरीर ऑपरेशन के बाद जीने के लिए जरूरी नियूंतम आहार भी नहीं पचा पाता मही जादा तर लोगों को खान पान के मामलों में सक्त परहेज बरतना जरूरी होता है मही विशिश अग्यों के एनुसार अगर ऑपरेशन के बाद शराब पिए या तला भुना खाए तो फिर से मोटा हो सकता है इस वीडियों फिलाल इतना ही ऐसी ही तमाम जानकारियों के लिए बोल्ड स्काई को सब्सक्राइब करना ना भूले